नमस्कार दोस्तों, आज बताएँगे टी टेबल किस तरह से बनाया जाता है पूरा न्यू डिजाइन में। आपको वीडियो ध्यान से देखें। ये देख सकते हैं, ये प्लाई है, एक, एक साइड वाइट माइका साट लेना है। उसके बाद जो कलर माइका है तो जहाँ पे जो सेटिंग रहने के बाद उसको साटना पड़ता है पहले दोस्तों, आपको सारा डिटेल्स बताएँगे। तो ये दो प्लाई लेके इसको करना क्या है, इसका टोटल जो पूरा लंबाई होता है सैंतालीस इंची लंबाई है। लंबाई लेके ग्यारह इंची पे इस तरह से निशान लगाना है। उसके बाद ये पौने इंची में का सटा हुआ प्लाई लेके दाग से इस तरह से लगाना है, दोनों तरफ उसी तरह से लगा देना। उसके बाद बीस सेंटर देख सकते हैं, ये बीस सेंटर में दराज बनेगा तेईस इंची, तो इसमें बटाम लगा देंगे हम दोनों दाग पे इस तरह से, दोनों साइड उसी तरह से बटाम लगा देंगे हम, देख सकते हैं दोस्तों। उसके बाद करेंगे क्या, ये दाग को पूरा लंबा इस तरह से बड़ा बटाम से खींच लेंगे दोनों साइड, देख सकते हैं इस तरह से दोनों साइड, दोनों जो दो पलाई कटा है दोनों में उसी तरह से खींच लेना है दोस्तों, देख सकते हैं। इसी तरह से आप भी इसको बहुत आसानी से इसको खींच सकते हैं। उसके लिए जो पलाई है पौने इंची का पलाई ले लेना है, ये गोड़ा हुआ तो ये अट्ठाईस इंची है तो इसका बीस सेंटर में निशान लगाना है। तो इस तरह से चौदह इंची लगा के इस तरह से लगा के बटाम लगा दें, जो कि ये उसके बाद इसमें भी दाग भरा दें, कांटी लगाने का, पलाई लगाने का इस तरह से। उसके बाद एक ये लंबा पलाई लेके ये देख सकते हैं फेविकल लगा के इसको ठोकना है इस तरह से। तो पलाई जहाँ भी ठोके फेविकल लगा के ठोके दोस्तों। ये टी टाइप का बना दोस्तों। उसके बाद ये एच एच टाइप का बन गया। उसके बाद इसमें स्क्रू डालना है, तो ये पौने इंची पे ही टेप मार दें बीट में, तो उतना ही छेदना है, छेदा करना है। ये डेढ़ इंची का जिप्सन स्क्रू इसमें लगाना है, कांटी भी लगाना है, जिप्सन स्क्रू भी लगाना है दोस्तों, जो कि इसका मजबूती बना रहेगा। उसके बाद इसको करना क्या है, इसको मोटा करना है, तो ये जितना जो बाहर निकला हुआ वही हिसाब से कटिंग कर लेंगे दोनों साइड। ये देख सकते हैं ये हो चुका है कटिंग। इसमें फेविकल लगा के दोनों साइड में इस तरह से एक इंची कांटी लगाएंगे। उसके बाद इसमें पांच स्क्रू लगाएंगे डेढ़ इंची का, उसी तरह से स्क्रू लगाना है, देख सकते हैं दोनों साइड उसी तरह से स्क्रू लगा के इसको कंप्लीट कर लेना है दोस्तों। देख सकते हैं ये एच टाइप का बना लेना है पहले दोस्तों। ये डेढ़ इंची मोटा होगा, बाहर के तरफ पूरा डेढ़ इंची मोटा होगा। ग्राइंडर चला ले चला के बस उसको पूरा फिनिशिंग कर देना है। उसके बाद ये प्लाई ठोकना है, तो ये इस तरह से ठोक दें, देख सकते हैं ये इस तरह से बन गया नीचे का ढांचा। उसके ये दो प्लाई बीच सेंटर करके दोनों साइड से ग्यारह ग्यारह इंची छोड़ के उसको ठोक देना, जो कि दराज बनेगा, ड्रॉबर जिसको बोलते हैं दोस्तों। इस तरह से इस तरह से बना लेना है। उसके बाद इसमें फेविकल लगा देना है, देख सकते हैं। उसके बाद ये जो पहले ठोके हुए थे उसको भी इस तरह से इस पर ठोक देना है, देख सकते हैं।
इस तरह से ठोक देना है। उसके बाद ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो इसको डेढ़ इंची मोटा करना है दोस्तों, कोर जो है इसका मोटा करना है। तो इस तरह से बीट लगा के एक तरफ मैका अंदर के साइड एक मैका लगा के उसके बाद पीवीसी लगा के अंदर के टॉप तरफ पलाई नहीं रहना चाहिए खाली दोस्तों। इस तरह से लगा के आपको एक इंची कांटी लगा इसको मोटा करना है। पूरा डेढ़ इंची दिखना चाहिए दोस्तों, देख सकते हैं इस तरह से लगाना है। उसके बाद ये दराज का भी चैनल के जगह भी ये तीन इंच का बीट लगा हुआ है, पूरा पेस्टिंग हुआ हो चुका है दोस्तों। इस तरह से करना है, देख सकते हैं ये बन चुका है इसका ढांचा। तो उसके बाद इस, इस, इसमें किस तरह से फिनिशिंग होता है वो भी आपको दिखाएंगे, सारा इसमें दिखाएंगे दोस्तों। उसके बाद इसमें कांटी लगा दिए हैं तो दो इंची का स्क्रू इसमें लगाना है, तीन तीन स्क्रू जो कि ये मजबूती बना हुआ रहेगा। इसे दोनों साइड से उठाने के बाद ये दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। ये देख सकते हैं ये स्टील स्क्रू इस तरह से लगाना है, नीचे ऊपर दोनों साइड आपको इस तरह पीछे के साइड भी आपको लगा देना है। देख सकते हैं दो इंची स्टील एस एस स्क्रू इस तरह से आपको ढांचा पूरा फुली बना लेना है। उसके बाद इसमें बफर लगाना है, नीचे के साइड जो ज़मीन में रहेगा बफर लगा है हाफ इंच का, उसमें वाशर डाल के आपको बफर लगाना है जो कि वो पूरा मजबूती रहेगा। इधर उधर खिसकाइएगा भी तो दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। देख सकते हैं ये दो दो तरह बफर, एक तरफ में चार बफर लगा के इसको इस तरह से कंप्लीट कर देना है, देख सकते हैं। उसको ये पूरा कंप्लीट हो चुका है इस तरह से। उसके बाद एक साइड तो दराज रहेगा, एक साइड बंद रहेगा दोस्तों, देख सकते हैं इस तरह एक साइड दराज रहेगा। उसके बाद एक तरफ जो बंद करना है दोस्तों इस तरह से करना है, एल क्लिप पे करना है इसको बंद। तो इस तरह से पहले लगा के इस तरह से बराबर कर लें, चारों कोना बराबर हो चुका है। तो अंदर से निशान लगा के एक पलाई लेके इस तरह से बराबर करके एल क्लिप में इस तरह से निशान लगा दें। एक सौ मान लेके दाग पे इस तरह से पहले निशान लगा देना है। उसके बाद क्लिप को कस कस देना है। चार क्लिप लगता है दोस्तों, एक इंच का क्लिप है। इस तरह से क्लिप चार क्लिप कस देना है। ये कंप्लीट हो चुका है। तो इसको करना क्या है इस तरह से, इसमें भी ग्रुपिंग दिया हुआ है दोस्तों, आपको बाद में बताएंगे। इस तरह से कस देना है, अंदर साइड से साइड से देख सकते हैं ये हो चुका है। इस तरह से आपको बनाना है। तो एक तरफ पैक हो गया, एक तरफ दराज, तो आपको पता नहीं चलेगा, लुक ठीक लगेगा दोस्तों। दोनों साइड एक जैसा कटिंग होना चाहिए। तो ये देख सकते हैं अंदर के साइड पूरा बीटी बीट में भी मैका सटा हुआ है, जो कि कहीं पे पलाई आपको दिखाई नहीं देगा। इस तरह से ड्रॉ बाय सब क्लोज चैनल लगा हुआ है। ये ग्रुपिंग जो देख रहे हैं ये दराज के साइड भी ग्रुपिंग है, उसके बाद पीछे के साइड भी ग्रुपिंग है, आपको पता नहीं चलेगा दोस्तों। इस तरह से फुल्ली आपको डेढ़ इंची दोनों साइड करना है, जो कि अठारह इंची आपको बनाना है, दस इंची इसको नौ नौ इंची करके आपको डिवाइड कर देना है दो भाग में। इस तरह से आपको डिजाइन बनाना है। इसका लंबाई है सैंतालीस इंची, चौड़ाई है अट्ठाईस इंची दोस्तों। इस तरह से ये सात इंची का मुट्ठा लगा हुआ, खाप मुट्ठा, जो कि अंदर से लगाए तो नट वाशर दे के लगाए, जो कि कितना खींचने के बाद ये दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। देख सकते हैं इस तरह से आप tea table बना सकते हैं, बहुत सुंदर देख सकते हैं। नीचे बफर लगा चुके हैं, इस तरह से बना सकते हैं। जय हिंद।